आज इस वीडियो में हम देवी महालसानारायणी के विषय में जानेंगे। नमस्कार, Lokagatha में आपका स्वागत है। समुद्र मंथन के समय भगवान श्री हरि ने मोहिनी रूप लिया था। इसी मोहिनी अवतार में उन्होंने असुरों को भ्रमित किया और देवताओं में अमृत बांटा। आज भगवान मोहिनी के उसी रूप को हम म्हालसानारायणी के रूप में पूजते हैं। महाराष्ट्र का नेवासा ही वह स्थान है जहाँ पर मोहिनी ने राहु का शिरच्छेद किया, माने राहु का सिर काटा, क्योंकि राहु ने छलपूर्वक अमृत का पान किया था। आज जहाँ पर राहु का सिर काटा गया था वहीं पर भगवान श्री मोहिनी राज यह नाम से बड़ा ही प्राचीन और सुंदर मंदिर है। इस मंदिर को शाहजी राजे भोसले के समय से लेकर अंग्रेजों तक वार्षिक अनुदान प्राप्त होता रहा है। वही म्हालसानारायणी का और एक सुंदर मंदिर गोवा के मार्दोल में स्थित है। यहाँ देवी चतुर्भुज रूप में है। एक हाथ में त्रिशूल, एक हाथ में अमृत का कुंभ, एक हाथ में एक दैत्य का सिर, कटा हुआ सिर जिससे रक्त निकल रहा है और उस लहू को एक बाघ चाट रहा है। एक हाथ में तलवार और उसी हाथ में एक विरोचन नामक असुर का सिर देवी ने पकड़ा हुआ है। देवी के नीचे एक शव है। देवी यहाँ चतुर्भुज रूप में विराजित है। मुख्यतः म्हालसानारायणी गौड़ सारस्वत ब्राह्मणों की कुलदेवी है। भगवान परशुराम कहते हैं, जो भी म्हालसानारायणी के 24 नाम प्रतिदिन लेगा, देवी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगी। यह 24 नाम मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है और देवी म्हालसानारायणी के विषय में आपको कुछ नवीन जानकारी प्राप्त हुई हो तो वीडियो को आगे शेयर करना न भूलें। श्री राम जय राम, जय जय राम।